हेलो मित्रों, आप सभी का हमारे YouTube channel studyOntrack पर हार्दिक स्वागत है। आज हम आपके समक्ष UPSSSC VDO previous year question paper जो कि 23 दिसंबर 2018 को दूसरे शिफ्ट में हुआ था, उस प्रश्न पत्र के सामान्य हिंदी सेशन को लेकर आपके समक्ष प्रस्तुत हुए हैं। आशा करते हैं कि आपको अब तक जिन भी वीडियोज़ को प्रोवाइड कराया गया है, आपने उसको, उसका अध्ययन किया, आपको हमारे वीडियोज़ पसंद भी आए होंगे। चलिए आज का सेशन शुरू करते हैं। आज हम सामान्य हिंदी के पचासों प्रश्न पत्रों का विश्लेषण देखेंगे, ठीक है। यह और हाँ, जो लोग यूपी पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं वो सीसैट पोर्शन में उनके हिंदी के 20 क्वेश्चंस आते हैं, तो वो लोग भी इस पेपर को अध्ययन कर सकते हैं, क्योंकि प्रश्नों का जो लेवल है वह सेम है। आप यह ना सोचें कि यह UPSSSC का पेपर है तो यह हमारे पीसीएस के सीसैट में काम नहीं आएगा, ऐसा नहीं है। आप भी यहाँ से अध्ययन कर सकते हैं, लगभग सेम सिलेबस है और यह आपके लिए काफ़ी फायदे, काफ़ी फायदेमंद साबित होगा, ठीक है। चलिए आज का सेशन शुरू करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा पत्र वैयक्तिक पत्र है? ठीक है, तो जो वैयक्तिक पत्र है ये कौन सा है, इसकी श्रेणी में कौन सा आता है? व्यापारिक पत्र आता है, प्रार्थना पत्र आता है, संपादक के नाम पत्र आता है या मित्र को पत्र आता है? तो देखिए, हम आपको एक बात बतला दें पहले कि जो पत्र है, पत्र दो प्रकार के होते हैं। एक होता है आपका औपचारिक पत्र, औपचारिक पत्र होता है, एक होता है अनौपचारिक पत्र, ठीक है। तो जो अनौपचारिक पत्र होता है इसके अंतर्गत वैयक्तिक पत्र आता है। वैयक्तिक पत्र में जैसे जब आप अपने मित्र को कोई भी पत्र लिखते हैं तो आपका वैयक्तिक पत्र के अंतर्गत आता है। बधाई पत्र हो गया, शुभकामना पत्र हुआ, निमंत्रण पत्र हुआ, विशेष अवसरों पर लिखे गए पत्र हुए, ये सब आपके अनौपचारिक पत्र होते हैं, ठीक है, अनौपचारिक पत्र होते हैं। और इन्हीं के अंतर्गत आपका एक वैयक्तिक पत्र है। वैयक्तिक पत्र जो आप मित्र को लिखते हैं वह आपका एक वैयक्तिक पत्र के अंतर्गत आता है। व्यापारिक पत्र, व्यापारिक पत्र आपका औपचारिक पत्र के अंतर्गत आएगा। प्रार्थना पत्र आपका और संपादक के नाम पत्र यह आपका औपचारिक पत्र के अंतर्गत आता है, ठीक है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी पत्र की विशेषता नहीं है? हमसे कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी पत्र की विशेषता नहीं है। तो आप गौर से समझिएगा कि जो पत्र है, पत्र की विशेषता जो होती है, पत्र की मुख्य विशेषताएं होती हैं जिसमें कि सरल भाव शैली हो, यानी विनयशीलता हो, विचारों की सुस्पष्टता हो, संक्षिप्तता हो, संपूर्णता हो, क्रमबद्धता हो, ठीक है, प्रभावशाली हो, बाहरी सजावट हो, यह आपके पत्र की विशेषताएं हैं। लेकिन जो प्रेषक है यह आपकी पत्र की विशेषता नहीं है, यह पत्र की आवश्यकता है। आवश्यक बातें हैं पत्र लिखते वक्त, जहाँ पे प्रेषक, प्रेषक के नाम, प्रेषक का पता इत्यादि लिखा जाता है, यह पत्र की आवश्यकता है। लेकिन पत्र की विशेषता है, पत्र कैसा लिखा जाना चाहिए, पत्र कैसा होना चाहिए, लेटर राइटिंग कैसी होनी चाहिए, इसमें हमारे ये पॉइंट्स हैं जो संक्षिप्तता है, भावशैली है, विचारों की सुस्पष्टता है, संक्षिप्तता है, क्रमबद्धता है, विनयशीलता है, यह सब आपके पत्रों में होना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट, गंदगी की समस्या से पीड़ित मोहल्ले वासियों की ओर से नगर पालिका अध्यक्ष को लिखा गया पत्र निम्नलिखित में से किस श्रेणी के अंतर्गत आएगा? हमसे यह पूछ रहा है, प्रार्थना पत्र, व्यापारिक पत्र, आवेदन पत्र या शिकायती पत्र। तो देखिए, अगर हम यहाँ पे पीड़ित हैं, मोहल्ले वासी पीड़ित हैं, किसी समस्या से पीड़ित हैं, तो इसका अर्थ है कि उन्हें कोई शिकायत है। ठीक है, उन्हें कोई शिकायत है, तो यह एक आपका शिकायती पत्र होगा। ठीक है, नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा मूल दीर्घ स्वर नहीं है? तो आपको एक बता दें कि जो मूल स्वर हैं, मूल स्वर हैं, मूल स्वर में आपका है अ, ई, उ और री। ठीक है, ये आपके हैं री, ये आपके हैं मूल स्वर, जिसे हम ह्रस्व स्वर भी बोलते हैं। तो जब मूल दीर्घ स्वर की बात की जा रही है तो इसका दीर्घ हो जाएगा आ, इसका दीर्घ हो जाएगा बड़ी ई, इसका दीर्घ हो जाएगा बड़ा उ और इसका दीर्घ हो जाएगा बड़ा री। ठीक है, तो आप ऑप्शन से अब देख लीजिए कि मूल दीर्घ स्वर आपके यह हो गए, तो कौन सा नहीं है, तो ऑप्शन सी ओ नहीं है। ठीक है, निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है? तो इसमें से जो आपका ऑप्शन बी है अध्ययन, यह आपका सही है। निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है? ठीक है, तो इसमें से जो ऑप्शन बी है आपका उत्तरदायी, यह आपका सही है। ठीक, निम्नलिखित में से किस शब्द में अ उपसर्ग नहीं लगा है? ठीक है, अभेद्य, अकथ, अनुज, अचूक। भेद, अभेद, कथ, अकथ, अनुज नहीं, चूक, अचूक। ठीक है, तो इसमें जो ऑप्शन सी है आपका यह सही है। संधियां तीन प्रकार की होती हैं, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। इसमें से कौन सा एक संधि का प्रकार नहीं है? तो आपका जो अनुस्वार है यह संधि का प्रकार नहीं है। ठीक है, यह आपके संधि का प्रकार नहीं है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा व्यंजन संधि का उदाहरण नहीं है? ठीक है, व्यंजन संधि का उदाहरण कौन सा नहीं है, हमसे यही पूछ रहा है। जगदम्बा, विद्यालय, अहंकार, संतोष। तो जगदम्बा का होता है जगत धन अंबा, ठीक है, जगत धन अंबा, यह आपका व्यंजन संधि का उदाहरण है। विद्यालय, विद्याधन आलय, विद्याधन आलय, यह आपका स्वर संधि है। आ धन आ बराबर आ हो गया। आ और आ के बाद जब आ आए समान स्वर आए, ई धन ई या ऑब्लिक ई के बाद जब सब समान स्वर आए और इससे बड़ी ई बनती है तो वह आपका दीर्घ स्वर कहलाता है। स्वर संधि है। उ धन उ धन समान स्वर आए तो इससे जब बड़ा उ बनता है वह भी आपका दीर्घ संधि का उदाहरण है। ठीक है, अहंकार का होता है आपका अहम धनकार, अहम धनकार ये हो गया आपका अहंकार। संतोष का होता है आपका समधन तोष। ये आपके व्यंजन संधि हैं। जगत धन अम्बा, अहम धनकार, समधन तोष, यह आपके व्यंजन संधि है। विद्यालय आपका स्वर संधि है, स्वर संधि में यह दीर्घ संधि है। ठीक, नेक्स्ट, देशभक्ति में कौन सा समास है? ठीक है, देशभक्ति में कौन सा समास है? तो देशभक्ति में आपका तत्पुरुष समास है। देश के लिए भक्ति, देश के लिए भक्ति तत्पुरुष या संप्रदान के लिए, यानी ये संप्रदान तत्पुरुष है। जिस समास का बाद का यानी उत्तर पद प्रधान होता है तथा दोनों पदों के बीच के कारक चिन्ह का लोप होता है, लुप्त होता है, उसे हम तत्पुरुष समास कहते हैं। देशभक्ति, देश के लिए भक्ति, यानी कि यह तत्पुरुष समास है। ठीक है, नेक्स्ट, पंचवटी में कौन सा समास है? पंचवटी में कौन सा समास है? पंचवटी, ठीक है, पांच वटों से घिरा एक निश्चित स्थल, पांच वटों से घिरा एक निश्चित स्थल जहां वनवासी राम ने सीता और लक्ष्मण के साथ निवास किया, उसे हम पंचवटी कहते हैं। वह पंचवटी एक स्थान का नाम है। ठीक है, बहुव्रीहि समास, द्विगु समास, द्वंद्व समास और तत्पुरुष समास। तो यह तत्पुरुष समास तो है नहीं, द्वंद्व समास है नहीं। अब हम बात करते हैं द्विगु समास और बहुव्रीहि समास में। द्विगु समास क्या है? जिसका पूर्व पद संख्यावाचक, संख्यावाचक विशेषण हो, इसमें समूह का बोध होता हो और इसमें दूसरा पद विशेष्य हो। ठीक है, तो वटी वन है, पंचवटी पांच वन, यानी कि जो पांच है, पंच है या संख्यावाचक है या वटी की विशेषता बतला रहा है, तो पंचवटी यह आपका द्विगु समास हुआ।
लेकिन एक पंचवटी स्थान है जो बहुव्रीहि समास का। बहुव्रीहि समास क्या है कि जिसके दोनों पद प्रधान नहीं होते, दोनों मिलकर किसी तीसरे पद की ओर संकेत करते हैं, इसका समस्त पद ही विशेषण का कार्य करता है। ठीक है, तो यह पंचवटी जो है, पंचवटी एक स्थान है, विशेषण का कार्य करता है। लेकिन जब आप ऑप्शन से दोनों पे नजर डालेंगे, पंचवटी में, बहुव्रीहि और द्विगु में, कि इसका प्रबल आंसर कौन सा बनेगा, तो इसका प्रबल आंसर आपका द्विगु बनेगा। द्विगु इसलिए बनेगा क्योंकि पंचवटी के साथ अगर कुछ भी जुड़ा होता तो यहाँ पे बहुव्रीहि की एक प्रबलता होती, क्योंकि ये विशेषण है। अगर इसके साथ विशेष भी जुड़ा होता, ठीक है, तो यह आपका बहुव्रीहि समास होता। पंचवटी, पंचवटी में दोनों इसके पद प्रधान नहीं होते हैं, जबकि यहाँ पे एक प्रधानता मिल रही है, पांच भी है, वटी भी है, लेकिन ये किसी तीसरे की ओर संकेत करता है, तो संकेत तो ये तीसरी ओर कर रहा है, एक ऐसे स्थान की ओर संकेत कर रहा है जहां पे वनवासी श्री राम और सीता लक्ष्मण जी रहे थे, उस पंचवटी की तरफ ये संकेत कर रहा है, लेकिन यहाँ पे दोनों पद प्रधान भी हैं, इसलिए यह बहुव्रीहि नहीं होगा, यह आपका द्विगु समास होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, अधिकारी में उपसर्ग कौन सा है? ठीक है, अधिकारी में उपसर्ग कौन सा है? तो उपसर्ग हमने बताया था, उपसर्ग होता है किसी के समीप आकर नया शब्द बनाना। वे शब्दांश जो किसी शब्द के आरंभ में लगकर उनके अर्थ में विशेषता ला देते हैं या उनके अर्थ को बदल देते हैं, उपसर्ग कहलाते हैं। ठीक है, तो अधिकारी में कौन सा उपसर्ग लगा हुआ है? तो इसमें अधि जो है, अधि यह आपका उपसर्ग है। ठीक है, नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस शब्द में नी प्रत्यय लगा हुआ है? ठीक है, नी प्रत्यय सॉरी नहीं लगा हुआ है, प्रश्न ध्यान से पढ़ना है। नी प्रत्यय नहीं लगा है, ठीक है, तो प्रत्यय क्या होता है? प्रति, साथ में, पर, बाद में, अय चलने वाला, प्रत्यय, प्रतिधन अय, प्रत्यय। वे शब्दांश जो किसी शब्द के अंत में लगकर उनके अर्थ में विशेषता ला देते हैं या उनके अर्थों को बदल देते हैं, प्रत्यय कहलाते हैं। ठीक है, जैसे मोर धननी मोरनी, यहाँ पे प्रत्यय लगा हुआ है। शेर धननी शेरनी लगा हुआ है, कूट धननी कूटनी लगा हुआ है, जबकि नौकर धन रानी, नौकर धन आनी है, ठीक है, नौकर धन आनी है, नौकरानी है, यहाँ पे नी प्रत्यय नहीं लगा हुआ है, इसलिए आपका ऑप्शन सी सही आंसर है।
निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? हमसे यही पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम नहीं है। तो तत्सम शब्द क्या होते हैं? तत्धन सम, तत्धन सम, ठीक है, तत्धन सम अर्थात संस्कृत के समान। हिंदी में ऐसे अनेक शब्द हैं जो संस्कृत से सीधे तौर पे आए हुए हैं और आज भी ज्यों का त्यों ही प्रयोग किए जाते हैं। ऐसे शब्दों को हम तत्सम शब्द कहते हैं, ठीक है। तो जैसे इसमें है आपका कपाट, ये आपका तत्सम है। कूची, कूची का तत्सम होगा कुर्चिका, ठीक है। तो आपका ये सही आंसर है, कीटक सही है, कुंभकार सही है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तद्भव है? हमसे पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तद्भव है। तो ठीक है, पक्ष, पक्षी, पतन, पत्ता। तो इसमें से जो तद्भव शब्द है वो आपका पत्ता है, ठीक है, पत्ता आपका तद्भव है, इसका तत्सम शब्द होता है पत्र, ठीक। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम है? सोलह, शोभन, सोता, सोना। तो इसमें से जो आपका सही आंसर बनेगा वह आपका बनेगा शोभन। शोभन आपका तत्सम शब्द है, ठीक है। सोलह, सोलह का होता है षोड़श, षोड़श, ठीक है, षोड़श आपका होता है। सोता का होता है स्रोत और सोना का होता है स्वर्ण। ये आपके इसके तत्सम रूप हैं। नेक्स्ट, उत्पत्ति के आधार पर शब्दों के चार भेद दिए गए हैं, निम्नलिखित में से कौन सा भेद गलत है, हमसे पूछ रहा है, ठीक है। तो उत्पत्ति के आधार पर जो चार भेद होते हैं वो होता है आपका तत्सम, तद्भव, देशज और विदेशी या विदेशज, ठीक है। तो आपका जो यौगिक है यह गलत है, ठीक है, यानी ऑप्शन सी आपका सही है इसमें। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द समूहवाचक संज्ञा नहीं है? ठीक है, हमसे पूछ रहा है कि कौन सा ऐसा है जो कि समूहवाचक संज्ञा नहीं है। तो आपको ये बता दें कि संज्ञा, संज्ञा किसे कहते हैं? किसी वस्तु, प्राणी, स्थान, भाव, नाम आदि के नाम को ही हम संज्ञा कहते हैं। संज्ञा हमारी पांच प्रकार की होती है: व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा, द्रव्यवाचक संज्ञा, समूहवाचक संज्ञा और भाववाचक संज्ञा। तो हमसे पूछ रहा है कि इसमें से समूहवाचक संज्ञा कौन सा नहीं है। तो सभा देखिए आपके समूह को दर्शा रही है, कक्षा भी समूह को दर्शा रहा है, भीड़ भी समूह को दर्शा रहा है, लेकिन जो दौड़ है यह आपकी क्रिया है, ठीक है, क्रिया है आपकी। तो क्रिया क्या होती है? क्रिया होती है कि किसी कार्य के, जहां से किसी कार्य के करने का या होने का भाव उत्पन्न हो रहा हो या कार्य हो रहा हो, कार्य होता हुआ प्रतीत हो रहा हो, उसे हम क्रिया कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो दौड़ है यह क्रिया है, ठीक। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द द्रव्यवाचक संज्ञा है? द्रव्यवाचक संज्ञा तो हमने अभी बताया कि संज्ञा के पांच रूप हैं, तो उसमें से एक द्रव्यवाचक है। द्रव्यवाचक क्या है? जिस संज्ञा शब्द से उस सामग्री या पदार्थ का बोध होता है जिससे कोई वस्तु बनी हुई हो, जैसे ठोस है, द्रव्य है, द्रव है, गैसीय अवस्था है, तो उसे हम द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। ठीक है, तो दूध जो है ये हमारा द्रव्यवाचक है। खटाई, मिठाई, ठंड, खट्टा से बना खटाई, मीठा से बना मिठाई, और ठंड जो है ये आपका क्या कहते हैं, ठंड जो है आपका भाववाचक संज्ञा है। ठीक है, नेक्स्ट, वह आप ही चला गया, वह आप ही चला गया वाक्य में रेखांकित किस भेद का उदाहरण है? निजवाचक सर्वनाम, संबंधवाचक सर्वनाम, पुरुषवाचक सर्वनाम या निश्चयवाचक सर्वनाम। तो देखिए सर्वनाम जो है, सर्वनाम के छह भेद होते हैं। पुरुषवाचक सर्वनाम, निश्चयवाचक सर्वनाम, अनिश्चयवाचक सर्वनाम, संबंधवाचक सर्वनाम, प्रश्नवाचक सर्वनाम और निजवाचक सर्वनाम। ठीक है, तो ये हमारा निजवाचक सर्वनाम का उदाहरण है, जहाँ पे आप स्वयं निजता का बोध हो रहा हो ऐसे सर्वनाम को निजवाचक सर्वनाम कहते हैं। जहाँ पे स्वयं, स्वतः या खुद के लिए प्रयुक्त होता हो उसे हम, जैसे यह कार्य मैं स्वयं ही कर लूंगा, तो ऐसे में वह आप ही चला गया, ऐसे में यह निजता का बोध कर रहा है, यह निजवाचक सर्वनाम है। संबंधवाचक सर्वनाम होता है जहाँ पे जो, सो जैसे शब्द का प्रयोग होता है। पुरुषवाचक सर्वनाम है जिसमें उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष और अन्य पुरुष, जैसे मैं, हम, तुम, तुम, यह, वह, वे, वे आते हैं, वो पुरुषवाचक सर्वनाम है। और निश्चयवाचक सर्वनाम वह है कि जहाँ पे निश्चितता का बोध हो, निकटवर्ती, दूरवर्ती, लेकिन निश्चितता का बोध उत्पन्न हो, वहां पे जैसे यह, वह, ये, वे, ये आपके निश्चयवाचक सर्वनाम होते हैं। नेक्स्ट, गिलास में थोड़ा दूध है, ठीक है, वाक्य में रेखांकित शब्द विशेषण के किस भेद के अंतर्गत आएगा? इसमें जो थोड़ा है यही रेखांकित है आपका, तो हमसे पूछ रहा है कि ये जो थोड़ा है यह किस भेद के अंतर्गत आएगा। ठीक है, थोड़ा, तो यह आपका परिमाणवाचक है। ठीक है, यह आपका परिमाणवाचक या आयामवाचक है। ठीक है, यह आपका परिमाणवाचक या आयामवाचक है, विशेषण है। ठीक है, तो इसके, इसको समझ लेते हैं, संकेतवाचक, संख्यावाचक। तो विशेषण मूलतः चार प्रकार के होते हैं हमारे, सार्वभौम, सार्वनामिक विशेषण, गुणवाचक विशेषण, संख्यावाचक विशेषण और परिमाणबोधक विशेषण। ठीक है, या परिमाणवाचक विशेषण जिसे हम आयामवाचक विशेषण भी कहते हैं। ठीक है, तो जिन विशेषणों से संज्ञा अथवा सर्वनाम के परिमाण का बोध होता है उसे हम परिमाणवाचक विशेषण कहते हैं। ये दो प्रकार के होते हैं, एक निश्चित परिमाण होता है, एक अनिश्चित परिमाण होता है। जहां से निश्चितता का बोध हो, जैसे 10 किलो घी, 5 कुंटल गेहूं, 10 किलो बाजरा, 5 लीटर दूध, ठीक है, यहाँ पे निश्चितता का बोध हो रहा है तो यह आपका निश्चित परिमाण बोधक, निश्चित परिमाणवाचक विशेषण कहलाएगा। लेकिन जहाँ पे अनिश्चितता का बोध हो, जैसे बहुत होता है, थोड़ा होता है, तो यहाँ पे आपका ये जो है अनिश्चित अनिश्चितता उत्पन्न कर रही है, तो यह आपका अनिश्चित परिमाणवाचक शब्द होते हैं। तो ठीक है, यहाँ पे थोड़ा विशेषण है, आयामवाचक है। ठीक है, नेक्स्ट, क्रिया के मूल रूप को क्या कहते हैं? ठीक है, क्रिया के मूल रूप को क्या कहते हैं? तो क्रिया के मूल रूप को धातु कहते हैं। ठीक है, क्रिया के मूल रूप को धातु कहते हैं। तो क्रिया किसे कहते हैं? जिस शब्द से किसी कार्य का होना या करना पाया जाए, ठीक है, होना या करना समझा जाए उसे क्रिया कहते हैं। जैसे खाना, पीना, पढ़ना, सोना, रहना, जाना, उठना, बैठना, लिखना इत्यादि। धातु क्या है? क्रिया के मूल रूप को धातु कहते हैं। धातु से ही क्रियापद का निर्माण होता है, इसलिए क्रिया के सभी रूपों में धातु उपस्थित रहती है। जैसे चलना क्रिया में चल धातु है, पढ़ना क्रिया में पढ़ना क्रिया में पढ़ धातु है, ठीक है, इसमें पढ़ धातु है, इसमें चल धातु है। इसी तरीके से पहचान क्या है? धातु को अगर हमें पहचानना होगा तो हम पहचानेंगे कैसे? तो इसको पहचानना है कि जो शब्द है, शब्द के अंत में ना लगा के, ना लगा के हम इसको पहचान सकते हैं। जैसे पढ़, पढ़ना, चल, चलना, ठीक है, तो ये हुआ आपकी। तो इसमें धातु जो थी, धातु ना लगा हुआ है, तो धातु इसमें जैसे चलना है तो इसमें ना लगा हुआ है, ना को हमने निकाल दिया तो इसकी धातु चल है। पढ़ना है, ना इसमें से हमने निकाल दिया तो इसकी धातु पढ़ है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट समझते हैं। धातु के दो भेद होते हैं, इसी में और आगे बता देते हैं कि धातु में दो भेद होते हैं, एक मूल धातुएं होती हैं, एक यौगिक धातुएं होती हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट। मैं वहां होकर आया हूं, मैं वहां होकर आया हूं, यहां पर ये वाला जो है वाक्य में अव्यय कौन सा है? ठीक है, अच्छा सॉरी, मैं वहां होकर आया हूं वाक्य में अव्यय कौन सा है? मैं वहां होकर आया हूं वाक्य में अव्यय कौन सा है? ठीक, मैं वहां हूं होकर, तो यहाँ पे जो अव्यय है, अव्यय आपका है वहां, ठीक है, इसका बनेगा वहां। कैसे, अब समझ लीजिए। तो अव्यय के बारे में हम आपको बता दें कि अव्यय होता क्या है कि ऐसे शब्द जिनमें लिंग वचन पुरुष, लिंग वचन पुरुष कारक आदि के कारण कोई विकार उत्पन्न नहीं होता है, कोई विकार उत्पन्न नहीं होता है, ऐसे शब्दों को हम अव्यय कहते हैं, ठीक है। ये शब्द सदैव अपरिवर्तित होते हैं, अविकारी होंगे, ठीक है, इनके मूल रूप में कोई भी परिवर्तन नहीं होता है। जैसे कुछ शब्द हैं हमारे पास, आज, कब, इधर, किंतु, किंतु परंतु, क्यों, जब, तब, और, अतः, इसलिए, ठीक है, ये सब ऐसे शब्द हैं जिनमें कोई परिवर्तन नहीं होता। अव्यय के चार भेद होते हैं, ध्यान रखिएगा, अव्यय के चार भेद होते हैं। अव्यय कौन-कौन से होते हैं? क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक और विस्मयादि बोधक। इंग्लिश में समझने के लिए आसानी होती है अव्यय को, जैसे एडवर्ब, प्रीपोजिशन, कंजंक्शन और इंटरजेक्शन जो है ये आपके अव्यय होते हैं। और आपका जो यहाँ पे वहाँ शब्द का इस्तेमाल किया गया है, प्रयोग किया गया है, यह आपके एडवर्ब के अंतर्गत आता है, यानी कि जो क्रिया की विशेषता बतलाता है उसे हम क्रिया विशेषण कहते हैं। इसमें एक स्थानवाचक विशेषण होता है जो स्थितवाचक होता है, यहाँ वहाँ भीतर बाहर, ठीक है, यहाँ वहाँ भीतर और बाहर, ठीक, यहाँ वहाँ भीतर बाहर। एक होता है दिशावाचक, इधर उधर दाएँ बाएँ, तो ये स्थितवाचक क्रिया विशेषण है, यह अव्यय है। तो इसमें अव्यय मैं वहाँ होकर आया हूँ, इस वाक्य में वहाँ जो है यह आपका अव्यय शब्द है, ठीक है, यह क्रिया विशेषण अव्यय है, ठीक। चलिए नेक्स्ट, उसने कटोरा भर दूध पिया, वाक्य में अव्यय शब्द कौन सा है? ठीक है, अभी हमने अव्यय की बात की, तो कटोरा भर, तो यह आपका प्रीपोजिशन है, कटोरा भर के दूध, ठीक है, तो आपका प्रीपोजिशन है भर, कटोरा भर दूध, तो यह आपका संग्रहवाचक होता है, जिसमें हमारे शब्द होते हैं लगभग, भर, मात्र, अंतर्गत, अंतर्गत, तक, ये सब शब्द हैं जो कि हमारे आपके संग्रह, संग्रहवाचक, संग्रहवाचक अव्यय के अंतर्गत आते हैं। हमारे अर्थ के आधार पे जो प्रीपोजिशन है वो चौदह प्रकार के होते हैं, ठीक है। अर्थ के आधार पे जो हमारे संबंधवाचक हैं, संबंधवाचक हैं, संबंधवाचक, यह हमारा संबंधवाचक चौदह प्रकार का होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा एक अनाथ का पर्यायवाची नहीं है? प्रश्न को बड़े ध्यान से पढ़ना है। अनाथ का पर्यायवाची नहीं है, बेसहारा है, यतीम, यतीम भी है, निराश्रित भी है, अनाड़ी नहीं है। ठीक है, तो इसमें से अनाथ का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? तो अनाड़ी नहीं है। ठीक, नेक्स्ट, निम्नलिखित में से विचित्र का पर्यायवाची क्या होगा? विचित्र का पर्यायवाची क्या होगा? ठीक है, तो इसमें से विचित्र का पर्यायवाची होगा विलक्षण। विरुद्ध, प्रतिकूल और विपरीत ये समानार्थी हैं। विचित्र का पर्यायवाची विलक्षण होगा। निम्नलिखित में से अमृत का विलोम क्या होगा? निम्नलिखित में से अमृत का विलोम क्या होगा? ठीक है, तो अमृत का विलोम जो होगा यहाँ पे ये हुआ होगा आपका विष। विष जो है आपका अमृत का विलोम होगा। अमर का विलोम होता है मर्त्य, अमर का विलोम होता है मर्त्य। विश्व, विश्व जो है इसका समानार्थी शब्द होता है संसार, जगत, दुनिया, इस तरीके से लोक। तो विश्व का जो विलोम होगा वो आपका हो जाएगा परलोक। ठीक है, नेक्स्ट, निम्नलिखित में से निंदा का विलोम क्या होगा? हमसे पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से निंदा का विलोम क्या होगा। ठीक है, तो निंदा, निंदा का विलोम होगा स्तुति, निंदा का विलोम होगा स्तुति। ठीक है, नियत, नियत, नियत बोलते हैं हम भाग्य को। ठीक है, नियत बोलते हैं हम भाग्य को। श्लाघ्य, ध्या नहीं है, श्लाघ्य है, घ है ये, श्लाघ्य, इस ये गलत लिख गया है, ये होता है आपका श्लाघ्य। ठीक है, श्लाघ्य, श्लाघ्य या वंदय, श्लाघ्य या वंदय का जो विलोम होता है वो होता है आपका निंद्य। ठीक है, निंद्य जो होता है या आपका श्लाघ्य या वंदय का होता है। निरुद्ध का होता है अनिरुद्ध। ठीक, अनिरुद्ध, ये आपका विलोम हो गया। ठीक है, नेक्स्ट, को कोई टाल नहीं सकता, को कोई टाल नहीं सकता, यहाँ पे रिक्त स्थान के लिए उचित शब्द चुनिए। नियत को कोई नहीं टाल सकता, नियति को कोई नहीं टाल सकता, निमित्त को कोई नहीं टाल सकता, नमित को कोई नहीं टाल सकता। तो आपका सही उत्तर बनेगा नियति। नियत मीन्स होता है भाग्य, भाग्य को कोई नहीं टाल सकता है। ठीक, नेक्स्ट।
अपने डैश के लिए लड़ना धर्म है, रिक्त स्थान के लिए उचित शब्द चुने, सत्व, स्वत्व, सम्मति और सम्मत। तो इसमें जो आपका सही आंसर है वह है स्वत्व। स्वत्व मीन्स होता है अधिकार, स्वामित्व, अपनापन, अपना भाव, तो वह हो गया आपका, यानी अपने अधिकार के लिए लड़ना धर्म है, अपने स्वत्व के लिए लड़ना धर्म है। ठीक, नेक्स्ट, अनियमित के लिए उचित वाक्यांश चुने। अनियमित के लिए उचित वाक्यांश चुने। अनियमित के लिए हमसे पूछ रहा है, उचित वाक्यांश हमें चुनना है। जिस पर कोई नियंत्रण न हो, जो नियमानुकूल न हो, जिसके संबंध में कोई निर्णय न हुआ हो, जिसका निवारण न हो सकता हो। अनियमित, जो नियमानुकूल न हो उसे अनियमित कहते हैं। जिस पर कोई नियंत्रण न हो, जिस पर कोई नियंत्रण न हो उसे अनियंत्रित कहते हैं, अनियंत्रित कहते हैं, अनियंत्रित कहते हैं। ठीक है, और जिसके संबंध में कोई निर्णय न हुआ हो उसे अनिर्णित कहते हैं, उसे अनिर्णित कहते हैं। जिसका निवारण न हो सकता हो उसे अनिवारणीय कहते हैं। ठीक है, उसे अनिवारणीय कहते हैं। ठीक, चलिए नेक्स्ट, जिस पर आक्रमण हो, जिस पर आक्रमण हो वाक्यांश के लिए उचित शब्द चुने। जिस पर आक्रमण हो तो उसे कहते हैं आक्रांत। ठीक है, जिस पर आक्रमण हो वाक्य के लिए उचित शब्द होगा आक्रांत। गुड़ गोबर कर देना, गुड़ गोबर कर देना, कोई बखेड़ा करना, गायब कर देना, बना बनाया काम बिगाड़ देना, अपनी हानि करके मौज उड़ाना। तो गांव में हमने कई बार सुना है कि बना बनाया काम बिगाड़ दिए, ये सब हमारा बैठे बैठाए गुड़ गोबर कर दिए, हमने इतनी मेहनत की सब गुड़ गोबर कर दिए। तो इसका अर्थ यह हुआ कि इसका हमारा सही आंसर हमको मिल गया कि बना बनाया काम बिगाड़ देना, जिसे हम कहते हैं गुड़ गोबर कर देना। हथियार डाल देना, मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? हथियार डाल देना, मात्र कल्पना करते रहना, हथियार उठा लेना, हथियार गिरा देना या हार मान लेना। ठीक है, तो हथियार डाल देने का अर्थ होता है कि हार मान लेना। ठीक है, हार मान लेना, हथियार डाल देना। ठीक, नेक्स्ट, चमड़ी जाए पर दमड़ी न जाए, चमड़ी जाए पर दमड़ी न जाए लोकोक्ति है, इसके लिए उपयुक्त अर्थ चुने। कहते हैं कि वो भैया इतना कंजूस आदमी है कि वो समझ लीजिए कि उसकी चमड़ी चली जाए पर उसकी दमड़ी ना जाने पाए, उसका पैसा ना जाने पाए, स्वास्थ्य खराब हो जाए लेकिन एक रुपए भी खर्च नहीं करता अपने ऊपर। ऐसा हमने अपने आम बोलचाल भाषा में बहुत बार सुना होगा। तो इस लोकोक्ति का चमड़ी जाए पर दमड़ी ना जाए का सही उत्तर होगा बहुत कंजूसी। ठीक है, नेक्स्ट, निम्नलिखित में से मिश्र वाक्य कौन सा है? हमसे पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से मिश्र वाक्य कौन सा है, ठीक है। तो जिन वाक्यों में एक प्रधान वाक्य हो और अन्य आश्रित वाक्य हो तथा जो आपस में कि, जो, क्योंकि, जितना, उतना, जैसा वैसा, ठीक है, जब तक, जब तक, जहां वहां इत्यादि शब्दों से जुड़े हों, उन्हें हम मिश्र वाक्य कहते हैं, ठीक है। अब देखिए इसमें से कौन सा है, हमें समझ में आ जाएगा। रण में सेनापति के वीरता दिखाने के कारण राष्ट्रपति ने उसे वीर चक्र प्रदान किया। उसे लूटने के अतिरिक्त पीटा भी गया। उसने मान लिया कि दोष उसका है। मेरा मित्र आया और हम दोनों सैर करने चल पड़े। उसने मान लिया कि दोष उसका है, तो हमें मिल गया ना मिश्र वाक्य। हमने पहचान करने के तरीके देख लिए कि जो, क्योंकि, जितना, जब तक, जहां, वहां, उतना, जैसा, वैसा, जैसे वाक्यों से अगर यह <clears throat> जुड़ा हुआ है, शब्दों से यह जुड़ा हुआ है वाक्य, अगर दो वाक्य जोड़े गए हैं उसमें से एक वाक्य प्रधान है, एक दूसरा उस पर आश्रित है, ये दोनों भाव भी उत्पन्न होते हैं। देखिए उसने मान लिया, क्या मान लिया कि दोष उसका है, यानी उसने मान लिया यह प्रधान वाक्य है, दोष उसका है, इस पे आश्रित वाक्य है और यह किससे जुड़ा हुआ है, इसलिए यह आपका मिश्र वाक्य है। ठीक, नेक्स्ट, वह दंड से बचना चाहता था कॉमा इसलिए भाग गया। यह एक संयुक्त वाक्य है, इसका सरल रूप क्या होगा? संयुक्त वाक्य क्या होता है? दो या अधिक सरल वाक्य को योजकों और दो या अधिक सरल वाक्य हैं जिनको योजक कौन-कौन से हैं, और, एवं, तथा, या, अथवा, इसलिए, अतः, फिर भी, तो, नहीं तो, किंतु, परंतु, लेकिन, पर आदि जैसे शब्दों से जुड़े होते हैं, ठीक है। और सरल वाक्य क्या होता है? जिसमें केवल एक उद्देश्य और एक विधेय होता है, उसे हम सरल वाक्य कहते हैं। तो संयुक्त वाक्य दिया है तो हम देख रहे हैं कि संयुक्त वाक्य है यह, इसीलिए से जुड़ा हुआ है, इसलिए से जुड़ा हुआ है, इसलिए यह संयुक्त वाक्य है, ठीक। ये तो हमने पहचान लिया कि हाँ यह संयुक्त वाक्य है।
दो सरल वाक्यों से जुड़ा है, तो इसके लिए सरल वाक्य क्या होगा? क्योंकि वह दंड से बचना चाहता था इसलिए भाग गया। तो आप देख रहे हैं इसलिए से जुड़ा हुआ है, क्योंकि से भी जुड़ा हुआ है, तो ये आपका कहीं से भी आपको ये दिख गया कि ये भी आपका एक संयुक्त वाक्य ही है। दंड से बचने के लिए वह भाग गया, वह भाग गया क्योंकि दंड से बचना चाहता था, क्योंकि मिश्र वाक्य में है। वह भागा क्योंकि उसे दंड से बचना था, ठीक है। तो आप ये देख रहे हैं कि ये दोनों मिश्र वाक्य हो गए। तो ऑप्शन बी देखिए, दंड से बचने के लिए वह भाग गया, यह आपका एक सरल वाक्य हो गया, ठीक। नेक्स्ट ऑप्शन से भी हम लोग ऑप्शन भी देख सकते हैं, ऑप्शन से पहचान कर लिए, पहचान करने के बाद जो बचा वही हमारा आंसर हो गया। जरूरी नहीं है कि हमें सारे टॉपिक सारे रूल याद ही हों, हम पहचान करके भी अपने वाक्यों को छांट सकते हैं। निम्नलिखित में से व्याकरणिक दृष्टि से शुद्ध वाक्य कौन सा है? ठीक है, हमसे कह रहा है व्याकरणिक दृष्टि से शुद्ध वाक्य कौन सा है। वे अनेक विषयों के ज्ञाता थे, इस समय चार बजे हैं, सब लोग अपनी राय दें, आंसू से मेरा रुमाल भीग गया। तो देखिए यहाँ पे गलती है, वे अनेक विषयों होना चाहिए, ठीक है, विषयों होना चाहिए, विषयों के ज्ञाता थे। इस समय चार बजे हैं, यह आपका सही आंसर है। सब लोग, यहाँ पे लोग जो है ये नहीं होगा, सब अपनी राय दें, क्योंकि सब अपने आप में सब लोग उसमें समाहित होते हैं, यह बहुवचन है सब, ठीक है। तो यहाँ पे अनावश्यक प्रयोग है, सब अपनी राय दें, यह सही है। आंसुओं से, यहाँ पे आंसुओं से जो है, आंसुओं से मेरा रुमाल भीग गया, यह होना चाहिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कर्मवाच्य वाला वाक्य चुने, ठीक है, कर्मवाच्य वाला वाक्य चुने। तो कर्मवाच्य कृतवाच्य दो होते हैं हमारे, ठीक है, कर्मवाच्य और कृतवाच्य दो होते हैं, जिसे हम इंग्लिश में एक एक्टिव वॉइस कहते हैं, एक पैसिव वॉइस कहते हैं। तो कर्म कर्तवाच्य जिसे हम कहते हैं, कर्तृवाच्य जिसे कहते हैं, एक्टिव वॉइस जिसे कहते हैं, वह क्या है कि जिस क्रिया के रूपांतरण में, क्रिया के उस रूपांतरण को कर्तृवाच्य कहते हैं जिसके वाक्य में कर्ता की प्रधानता का बोध होता है, और जहां पे क्रिया के उस रूपांतरण को कर्मवाच्य कहा जाता है जिससे वाक्य में कर्म की प्रधानता का बोध होता है, ठीक है। तो आप गौर से देखिएगा, ऐसा कहते हैं कि यहाँ पे कर्ता का है, तुम लिख नहीं सकते, बिल्ली के हाथों चूहा मारा गया, उसे सब कुछ बता दें। तो आप ऑप्शन सी पे ध्यान दीजिएगा, जिसे हम पैसिव वॉइस कहते हैं।
जहां पे कर्ता का लोप होता है, चूहा मारा गया, किसके द्वारा मारा गया? किसके द्वारा मारा गया? बिल्ली के हाथों मारा गया, बिल्ली के द्वारा मारा गया। तो यानी कि यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट है, कर्म है, बिल्ली है, बिल्ली के द्वारा जो मारा गया है, यानी यहाँ पे प्रधान है, बिल्ली के हाथों चूहा मारा गया है, इसलिए यहाँ पे यह कर्मवाच्य है। ठीक है, जब हम कर्तावाच्य समझ ही रहे हैं, वहां पे तो कर्ता का सीधा है, राम ने गाना, राम गाना गाता है, लेकिन पैसिव वॉइस जो होता है इसमें हमारे कर्ता का लोप होता है और यहाँ पे जो कर्म होता है वही आपका कर्ता के रूप में कार्य करता है और यहाँ पे कर्म की प्रधानता होती है। ठीक है, और किसके द्वारा अगर हम वाक्य में लगाते हैं तो हम उत्तर पाएंगे, जैसे क्रिया में चूहा मारा गया, किसके द्वारा मारा गया, किसने मारा? तो बिल्ली ने, बिल्ली के हाथों। तो यहाँ बिल्ली आपकी कर्म हुई और यहाँ पे बिल्ली आपकी प्रधान है। तो यह आपका एक कर्मवाच्य का उदाहरण है। चालीस नंबर देखिए, से के द्वारा किस कारक का परसर्ग है? से या के द्वारा किस कारक का परसर्ग है? कर्ता ने कर्म को करण से या द्वारा, ठीक, संप्रदान के लिए अपादान से अलग होने के भाव में, तो करण से या के द्वारा, ठीक है, विभक्ति हो गई। नेक्स्ट, वह मुझसे अलग रहता है, वह मुझसे अलग रहता है, रेखांकित शब्द के आधार पर यहाँ कौन सा कारक है? ठीक है, वह मुझसे अलग रहता है, यहाँ पे मुझसे है, ठीक है, मुझसे, मुझसे है आपका चिन्हित रेखांकित शब्द है। तो ये पूछ रहा है कि वह मुझसे अलग रहता है, मुझसे जो रेखांकित है यहाँ कौन सा कारक है? तो मुझसे अलग रहता है, तो यहाँ पे अलग रहने का भाव उत्पन्न कर रहा है करण से, लेकिन वहां पे जो करण से है वह अलगाव का भाव उत्पन्न नहीं करता। कर्ता ने कर्म को करण से या द्वारा संप्रदान के लिए अपादान से अलग होने के भाव में, तो यानी यहाँ पे जो आपका उत्तर बनेगा वह अपादान बनेगा। अपादान आपका अलग होने के भाव को उत्पन्न करता है। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? तो यहाँ पे जो आपका सही आंसर बनेगा वह बनेगा आपका झील। झील आपका एक स्त्रीलिंग शब्द है। ठीक है, नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द दोनों वचनों में समान रहता है? ठीक है, कथा, सरसों, कुटी, लताएं। सरसों का सरसों, कथा का कथाएं, कुटी का कुटियां, लता का लताएं। तो जो इसमें आपका सरसों है यह आपका बनेगा, ठीक है, जो सरसों है यह आपका सही आंसर होगा।
निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य पूर्ण भूतकाल का उदाहरण है? पूर्ण भूतकाल का उदाहरण है, यानी पास्ट टेंस है, ठीक है। वे गए, वे आए थे, वे खा रहे थे, वे सोकर उठे हैं। तो भूतकाल सामान्य भूत, आसन्न भूत, पूर्ण भूत, अपूर्ण भूत, संदिग्ध भूत और हेतु हेतु मद भूत, जिसे हम कहते हैं सिंपल पास्ट, पास्ट इंडिफिनिट सामान्य भूत को, आसन्न भूत हम कहते हैं रिसेंट पास्ट को, रिसेंट पास्ट को हम कहते हैं आपका आसन्न भूत, पास्ट परफेक्ट को हम कहते हैं आपका पूर्ण भूत, ठीक है, पूर्ण भूत आपके कहते हैं पास्ट परफेक्ट को, अपूर्ण भूत कहते हैं पास्ट इंडिफिनिट और पास्ट कंटिन्यूअस को, सॉरी पास्ट कंटिन्यूअस को हम बोलते हैं अपूर्ण भूत, संदिग्ध भूत बोलते हैं डाउटफुल पास्ट को, और हेतु हेतु मद भूत बोलते हैं कंडीशनल पास्ट को। हमारे भूतकाल के कुल छह भेद होते हैं हिंदी में, ठीक है। वे गए, वे गए, ये आपका एक सामान्य भूत है, ठीक है, जिसे हम पास्ट इंडिफिनिट बोलते हैं। आ, वे आए थे, वे आए थे, ठीक है, ये है आपका पास्ट परफेक्ट यानी कि पूर्ण भूत, पूर्ण भूतकाल यही है। वे खा रहे थे, वे खा रहे थे, ये आपका अपूर्ण भूत है यानी कंटिन्यूअस, ये चल रहा था, ठीक है, ये आपका कंटिन्यूअस था, ये चल रहा था, ये आपका कंटिन्यूअस है, ये अपूर्ण भूत है, अपूर्ण भूत है, ठीक है। वे सोकर उठे हैं, ये आपका प्रेजेंट टेंस है। तो आप समझ रहे होंगे। वे गए, ये आपका पास्ट इंडिफिनिट है, जिसे हम हिंदी में सामान्य भूत कहते हैं, सामान्य भूतकाल कहते हैं, ठीक है। जब हमसे सामान्य भूतकाल का पूछेगा तो वे गए होगा, जब हमसे पूछा है पूर्ण भूतकाल, वे आए थे हुआ, हमसे पूछेगा अपूर्ण भूतकाल तो वे खा रहे थे, ठीक। चलिए नेक्स्ट, निम्नलिखित शब्दों में निपात का उदाहरण कौन सा है? निपात शब्द, निपात शब्द का उदाहरण हमसे पूछ रहा है। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि निपात शब्द होते क्या हैं, ठीक है। इससे हमें प्रश्न को समझने में काफी आसानी होगी कि निपात शब्द होता क्या है। जो निपात हैं ये मूलतः जो है निपात का प्रयोग अव्ययों के लिए होता है, ये शुद्ध रूप से अवयव नहीं होते हैं, ठीक है, इनका कोई लिंग वचन नहीं होता है। निपातों का प्रयोग निश्चित शब्द, शब्द समूह या पूरे वाक्य को भावार्थ प्रदान करने के लिए होता है। निपात सहायक शब्द होते हुए भी वाक्य के अंग नहीं माने जाते हैं, ठीक है।
निपात हमारे कुल नौ प्रकार के होते हैं, ठीक है। कितने प्रकार के होते हैं निपात? नौ प्रकार के। कौन कौन से होते हैं? स्वीकृति बोधक, स्वीकृति बोधक, नकार बोधक, नकार बोधक, निषेधात्मक बोधक, निषेधात्मक बोधक, प्रश्न बोधक, विस्मयादिबोधक, तुलनात्मक बोधक, अवधारणात्मक बोधक, आदर बोधक, बल प्रदायक, बल प्रदायक बोधक, ठीक है, विस्मयादि, विस्मयादि, ठीक है। जैसे जो स्वीकृत बोधक है, स्वीकृत बोधक के अंतर्गत आता है आपका हाँ, जी, जी हाँ, ठीक है। नकार बोधक में जी नहीं, नहीं। निषेधात्मक में आता है मत, मत आपका है जो निपात शब्द है। प्रश्न बोधक में है क्या, विस्मयादि बोधक में है क्या, क्या, काश, ये आपका निपात हो गया, ठीक है। तुलनात्मक बोधक में उसके जैसा, इसके जैसा, राम जैसा, सा शब्द का प्रयोग होता है। आदर में है, आदर में जी, जी शब्द का प्रयोग करते हैं हम। बल प्रदायक में होता है आपका तो, ही, भी, भर, सिर्फ, केवल जैसे शब्द बल प्रदायक में प्रयोग किए जाते हैं। और आपका एक और है अवधारणा बोधक, ठीक है, अवधारणा बोधक, अवधारणा बोधक, अवधारणा बोधक के ही आपके एग्जाम्पल हैं, जिसमें होता है निपात में ठीक, करीब, तक, तकरीबन, लगभग, ठीक। तो आप यहाँ से देखिए, हमने सारे निपात शब्दों को लिख दिया है। तो निपात शब्दों से आप जब देखेंगे तो आपका जो ऑप्शन बन रहा है वो है ठीक। ठीक आपका एक निपात शब्द है, ठीक है। ये थोड़ा याद रखना पड़ता है, एक दो बार पढ़ लेंगे, नोट कर लेंगे, याद हो जाएगा, फिर आपके प्रश्न गलत नहीं होंगे। निम्नलिखित में से अनुपयुक्त शब्द प्रयोग संबंधी अशुद्धि किस वाक्य में है, हमसे पूछ रहा है। उसने आसन ग्रहण किया, पूजनीय पिताजी आ गए, आज बेहद गर्मी है, उसकी जन्मतिथि क्या है, ठीक है। तो देखिए, उसने आसन ग्रहण किया, ये सही वाक्य है। पूजनीय नहीं होता है, यहाँ पे होता है पूजनीय, ठीक है, पूजनीय होता है, तो ये आपका सही हो जाएगा। यही आपका गलत है, अशुद्ध है, पूजनीय कर देने पे यह वाक्य आपका सही हो जाएगा। आज बेहद गर्मी है, यह सही है, उसकी जन्मतिथि क्या है, यह भी वाक्य अपने आप में सही है। नेक्स्ट, संविधान के किस अनुच्छेद में हिंदी को राजभाषा तथा इसकी लिपि देवनागरी को स्वीकार किया गया? तो यह है इसका सही आंसर आपका आर्टिकल 343 ठीक है, आर्टिकल 343 है। तो आर्टिकल 343 के बारे में हम आपको कुछ बता देते हैं। जैसे कि इसमें कहा गया था कि संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी, अंकों का रूप भारतीय अंकों का अंतर्राष्ट्रीय रूप होगा, ठीक है। इसमें इसकी बाद में समीक्षा भी की गई थी। <clears throat> समीक्षा के दौरान यह पाया गया 343 एक में, अच्छा हाँ, इसमें एक पॉइंट और है कि संविधान के प्रारंभ से तीन जब संघ की राजभाषा हिंदी को राजभाषा के रूप में शामिल किया गया, तो इसमें तीन के अंतर्गत ही संविधान के प्रारंभ से 15 वर्ष की अवधि तक, अर्थात 1965 तक, आज़ादी के 15 वर्ष तक यानी 1965 तक, उन सभी शासकीय प्रयोजकों के लिए अंग्रेजी भाषा का प्रयोग किया जाता रहेगा जिनके लिए पहले प्रयोग किया जा रहा था, ऐसा वहां पे बात लिखी गई, ऐसा हमारे 343 में शामिल किया गया। परंतु एक शर्त रखी गई कि राष्ट्रपति उक्त अवधि के दौरान संघ के शासकीय प्रयोजकों प्रयोजनों में से किसी के लिए अंग्रेजी भाषा के अतिरिक्त हिंदी भाषा का और भारतीय अंकों के अंतर्राष्ट्रीय रूप के अतिरिक्त देवनागरी रूप का प्रयोग प्राधिकृत कर सकेगा, उसके पास ऐसा अधिकार होगा, ठीक है। संसद उक्त पंद्रह वर्ष की अवधि के बाद विधि द्वारा अंग्रेजी भाषा का या अंकों के देवनागरी रूप का ऐसे प्रयोजनों का प्रयोग उपबंधित कर सकता है जो ऐसी विधि में विनिर्दिष्ट किए जाएं, ठीक है। बाद में संघ भाषा की समीक्षा हुई, 343 की समीक्षा हुई, तो संविधान के अनुच्छेद 343 एक के अनुसार संघ की राजभाषा देवनागरी लिपि में लिखित हिंदी घोषित की गई। इससे देश के बहुमत की इच्छा ही प्रतिध्वनित होती है, ठीक है। फिर 343 दो में कहा गया उसके अनुसार कि भारतीय संविधान लागू होने की तारीख अर्थात 26 जनवरी 1950 से ये लागू नहीं किया जा सकता था। इसे लागू करने के लिए संविधान लागू होने के 15 वर्ष बाद की अवधि रखी गई, यानी 1965 को रखा गया, ठीक है। फिर भी अनुच्छेद अनुच्छेद 343 कहता है, तीन सौ तिरालीस तीन के तहत ये बात कही गई कि सरकार ने यह शक्ति प्राप्त कर ली कि वह इस पंद्रह वर्ष की अवधि के बाद भी अंग्रेजी का प्रयोग जारी रख सकती है। रही सही कसर बाद में राजभाषा अधिनियम उन्नीस को पूरी कर दी, क्योंकि इस अधिनियम ने सरकार के इस उद्देश्य को साफ कर दिया कि अंग्रेजी की हुकूमत देश पर अनंत काल तक बनी रहेगी। यानी कि सारे नियमों कानूनों के बाद भी हमने हिंदी के वर्चस्व को बनाए, अंग्रेजी के वर्चस्व को बनाए रखने के लिए तीन सौ तिरालीस दो, तीन सौ तिरालीस तीस से उसे प्रभावहीन कर देश पर मानसिक गुलामी लाद दिया। आज भी हम हिंदी को वह महत्व नहीं दे पाए जो कि हमारा अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस हिंदी को महत्व देने की बात करता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट। निम्नलिखित में से कौन सी बोली उत्तर प्रदेश में बोली जाती है? बांगरू, बुंदेली, हड़ौती और कन्नौजी। तो आपके जो यहाँ पे ऑप्शन है दो हैं, एक है बुंदेली और एक है कन्नौजी। ये दोनों आपकी उत्तर प्रदेश में बोलियां बोली जाती हैं। ठीक है, तो कन्नौजी की बात कर लें तो कन्नौजी आपके उत्तर प्रदेश के पूर्वी में, जैसे कानपुर हुआ, कानपुर, हरदोई, कानपुर, हरदोई, शाहजहांपुर, पीलीभीत, इटावा, कन्नौज, फर्रुखाबाद इत्यादि जगहों पे ये बोली जाती है। और बुंदेली जो है आपका यूपी के आपके झांसी, उरई, महोबा, जालौन, ठीक है, जालौन, हमीरपुर जैसे जिलों में बोली जाती है। तो यहाँ पे जब हम देखेंगे कि जो इसका सही आंसर बनेगा, जो आयोग ने सही आंसर इसका माना था, दोनों, जबकि आपकी दोनों यूपी में बोली जा रही हैं, शाहजहांपुर, शाहजहांपुर, पीलीभीत, ठीक है। तो हम देखते हैं कि जो हमारे आयोग ने इसमें आंसर माना है वो आंसर उसने माना है कन्नौजी। तो कन्नौजी को क्यों माना है, जबकि उत्तर प्रदेश में बोली जाने वाली दो बोलियां हैं, आपकी बुंदेली भी है, कन्नौजी भी है, इसके बावजूद भी उसने कन्नौजी को क्यों माना है? तो कन्नौजी आपकी मात्र यूपी में ही बोली जाती है, बुंदेली आपकी यूपी के इन हिस्सों के साथ साथ मध्य प्रदेश के भी हिस्सों में बोली जाती है। साथ ही साथ अगर आप क्षेत्रफल के दृष्टि से देखेंगे तो कन्नौजी आपके उत्तर प्रदेश के ज़्यादा क्षेत्र में बोली जाती है, इसलिए इसका जो सही आंसर होगा इस प्रश्न का वो कन्नौजी ही बनेगा। ठीक है, नेक्स्ट, मामला अभी भी विचाराधीन है, मामला अभी भी विचाराधीन है वाक्य का उचित अंग्रेजी अनुवाद क्या होगा? तो इसका जो सही आंसर है वह है the matter is still under consideration, यानी ऑप्शन सी है ये आपका the matter is still under consideration, मामला अभी भी विचाराधीन है। नेक्स्ट, एप्लीकेशन मे बी रिजेक्टेड, यहाँ पे मे बी का प्रयोग किया गया है, मे बी सकना, सक, सकता का जहाँ भाव उत्पन्न हो, जहाँ पे वाक्य में सकना हो वहाँ पे मे बी का प्रयोग किया गया हो, संभावना की बात की गई हो। आवेदन अस्वीकृत किया जाए, आवेदन अस्वीकार किया जाए, अस्वीकार करें, आवेदन स्वीकार न करें, आवेदन अस्वीकार किया जा सकता है, यहाँ पे सकना है शब्द का प्रयोग हुआ है, इसलिए ऑप्शन डी आपका इसका सही आंसर होगा। ठीक है, तो आज बस इतना ही मित्रों। अगर आप लोगों को हमारा वीडियो पसंद आया तो आप हमारे वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने दो अगर अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और अपने मित्रों के साथ शेयर करें। साथ ही साथ आप हमारे टेलीग्राम चैनल और टेलीग्राम ग्रुप studyOntrack से जुड़ सकते हैं, जहां पे आपको इन वीडियोज की पीडीएफ साथ ही साथ क्यूज क्वेश्चंस भी वहां पे प्रोवाइड कराए जाते हैं। अगर आप हमें कोई सुझाव देना चाहते हैं तो आप हमारे ईमेल आईडी studyontrack3@gmail.com पर हमें सुझाव दे सकते हैं। हमने, हम इसी तरीके से और भी विषयों के अच्छे प्रश्नों के संकलन के साथ कई वीडियोज लाए हुए हैं और ला रहे हैं, जो कि हमारी प्लेलिस्ट में पड़ी हुई है। आप हमारी प्लेलिस्ट में जाकर हमारे वीडियोज को देख सकते हैं, जो कि आपके आगामी परीक्षाओं की दृष्टि से आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद साबित होंगे। ऐसा हमारा प्रयास है कि हम आपको बेहतर से बेहतर कंटेंट प्रदान कर सकें और प्रदान करा रहे हैं। ठीक है मित्रों, तो आप लोग हाँ जी बेल आइकन दबाना ना भूलिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको प्राप्त होती रहे। जो लोग पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं वो हमारे प्लेलिस्ट में जाकर पीसीएस के और ईपीएफओ के भी वीडियोज पड़े हुए हैं, उसे देख सकते हैं। धन्यवाद।